दोस्तों, आज कल कम उमर में ही बालों का जड़ना सुरू हो जाता है आज के समय में हर कोई व्यक्ति बालों के जड़ने की समस्या से परिशान है चाहे वह कोई पूर्स हो या फिर महिला इसका सबसे बड़ा कार्ण हमारा खराब खान पान है और हमारे दुआरा बालों की सही तरह से सफाई या फिर देखवाल नय करना आज की व्यश्ट दिंचरिया के कार्ण हमारे पास टाइम ही नहीं है अपने बालों की देखवाल करने का अगर हमारे बाल कुछ मातरा में हर रोज जड़ें तो कोई परिशानी की बात नहीं क्योंकि इतने ही बाल नए उगाते हैं लेकिन यदि यह है अधिक मातर में जड़ने लगें तो परेशाने की बात है इसका हमें तुरंथ ही इलाज करना चाहिए क्योंकि वरना हमें गंजेपन की स्थिती का सामना करना पढ़ सकता है दोस्तों आज हम क्रेजी इंडिया की तरफ से आपके लिए इस वीडियो में एक ऐसी अच्चू कोस्ती एक ऐसा नुस्खा और एक सरल नुस्खा लेके आए हैं जिसका वीक में अगर आप दो दिन प्रियोग करेंगे तो उससे ही आपके बालों का जड़ना बंध हो जाएगा और हमें गंजेपन की स्थिती का सामना नहीं करना पढ़ेगा तो आए जानते हैं इस अच्चू कोस्ती के बारे में इस उस्दी के लिए सामगरी अमरूद के बत्ते 15-20 पानी 1 लिटर नार्यल का तेल 30 एमल अरंडी का तेल 20 एमल उस्दी को त्यार करने की विदि दोस्तों इस उस्दी को त्यार करना बिल्कुल ही असान है आपको करना बस इतना है कि सबसे पहले आप कोई बर्तन लें और उसमें पानी को डाल कर उस पानी में अमरूद के पत्तों को डाल कर आग पर उबलने के लिए रख दें उनको अच्छी त्रहें से 10 मिन्ट तक उबा लें और उबलने के बाद उनको आग से उतार कर ठंडा होने के लिए रख दें और दूसरी ओर आप कोई काच की कटोरी लें और उसमें नारियल का तेल और अरंडी के तेल को डाल कर मिक्स कर दें अच्छी त्रहें से अब इस मिक्स्चर से अपने सिर में बालों पर हलके हाथ से मसाज करें पांच मिन्ट तक और मसाज करने के बाद 25-30 मिन्ट तक इसको ऐसे ही अपने बालों में लगा रहने दें अब आप 25-30 मिन्ट के बाद अपने बालों को सिर को अमरूद के पत्तों के पानी से जो आपने अभी उबाला था उससे धो लें अब आप अमरूद के पक्तों से अपने बालों को धोने के बाद 30 मिन्ट तक उनको ऐसे ही लगा रहने दे पोंचे नहीं या साप पानी से धोने तीस मिन्ट के बाद आप उनको साप पानी से धोने दोस्तो अगर आप इस ऐस्वतिका प्रयोग हफ़ते में दो बार करते हैं तो इससे आपके बालों का ज़ड़ना 100% बंद हो जाएगा और आपके बाल तेजी से बढ़ने लगेगे दोस्तो अगर आप भी बालों के ज़डने की समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप इस उस्दी का प्रियोग करके अपने बालों के जड़नों को बंद कर सकते हैं और आपके बालों के बढ़ने की रफ्तार को तेज कर सकते हैं दोस्तों आप इस जानकारी को समाजित में अधिक से अधिक से शेयर करें जिसे जो मेरे भाई बालों के जड़ने की समस्या का सामना कर रहे हैं वैं इस ओस्दी का प्रियोग करके अपने लिए फाइदा उठास कें